नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका सक्सेस एकेडमी के यूट्यूब चैनल में। देखिए, आज मैं इस वीडियो में आविष्कार एवं अविष्कारक से जुड़े 100 महत्वपूर्ण प्रश्न लाया हूं, जो कि यूपी पुलिस एंड रेलवे परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। आई होप आपको वीडियो पसंद आए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करिएगा और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
Hello friends, myself Om Jaiswal और मैं अनअकैडमी में एक वेरीफाइड एजुकेटर भी हूं। तो आप अनअकैडमी का लर्निंग एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहां से आप मुझे फॉलो करके मेरे द्वारा बनाए गए लगभग सभी कोर्सेज को देख सकते हैं, जिसमें कि आपको physics, biology, Indian geography, world geography और एमसीक्यू जो कि इंडियन पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर है सभी मिल जाएंगे, जो कि आपके आने वाले रेलवे और एसएससी एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सभी कोर्सेज आप देख सकते हैं आप अनअकैडमी पे मुझे फॉलो करके, इसका लिंक नीचे आपको मिल जाएगा।
सबसे पहला क्वेश्चन है, रडार के आविष्कारक कौन थे? इसका जो राइट आंसर होगा होगा फोर्थ यानी ए एच टेलर एवं लियो सी यंग। रडार अंतरिक्ष में आने जाने वाले वायुयानों के संसूचना और उनकी स्थिति ज्ञात करने के काम आता है। रडार का जो आविष्कार हुआ था 1922 ईस्वी में अमेरिका के ए एच टेलर एवं लियो सी यंग ने मिलकर किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसने पहला स्वचालित वाहन यानी ऑटोमोबाइल बनाया था? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा फोर्थ यानी कार्ल बेंज। आधुनिक ऑटोमोबाइल का जनक जर्मनी के कार्ल बेंज को माना जाता है, जिन्होंने 1885 में आंतरिक दहन इंजन से चालित गैसोलीन ऑटोमोबाइल का निर्माण किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पेंटियम चिप के सृजन से निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति जुड़ा है? इसका जो आंसर होगा वो होगा सेकेंड यानी सबीर भाटिया। पेंटियम चिप तथा हाटमेल के सृजन से सबीर भाटिया का संबंध है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who invented the video tape? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सेकेंड यानी चार्ल्स गिन्सबर्ग ने। चार्ल्स गिन्सबर्ग ने ही वीडियो टेप का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से वह कंपनी कौन सी है जिसने ट्रांजिस्टर रेडियो का आविष्कार किया था? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सेकेंड यानी ग्रंडिंग। 1948 में डॉक्टर साकले बार्डिन एवं ब्रिटेन ने 1948 में ट्रांजिस्टर रेडियो का खोज किया था। सोनी कंपनी ने सन 1955 में सर्वप्रथम ट्रांजिस्टर रेडियो का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पोलियो टीके मुखिए का अन्वेषक किसने किया था? इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी अल्बर्ट सैम्ब्रिन। पोलियो टीके का खोज अल्बर्ट सैम्ब्रिन ने किया था, जबकि पोलिया टीके का खोज जोनास साल्क ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेलुलर फोन का पिता किसको कहा जाता है? इसका जो राइट आंसर होगा होगा फोर्थ यानी मार्टिन कूपर को। मार्टिन कूपर को ही सेलुलर फोन का पिता कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ज्यामिति का जनक, फादर ऑफ जियोमेट्री किसे कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी यूक्लिड को। यूक्लिड प्राचीन यूनान के एक महान गणितज्ञ थे जिन्होंने ज्यामिति का आविष्कार किया था, अतः उन्हें ज्यामिति का पिता कहा जाता है। उनकी एलिमेंट्स नामक पुस्तक गणित के इतिहास में प्रसिद्ध पुस्तक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। शल्य चिकित्सा के लिए कृत्रिम हृदय का प्रयोग किसने शुरू किया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी क्रिश्चियन बर्नार्ड ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ऑप्टिकल फाइबर का आविष्कार किसने किया था? इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी नरिंदर कपाली। नरिंदर सी कपाली ने ही उन्नीस सौ बावन ईस्वी में ऑप्टिकल फाइबर का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो टेप का आविष्कार किया था, तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी चार्ल्स गिन्सबर्ग ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इलेक्ट्रॉन की खोज की थी, इसका जो आंसर होगा होगा थर्ड यानी जोसेफ थॉमस ने अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पहले तापयनिक वाल्व का आविष्कार किया था, तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा थर्ड यानी जे ए फ्लेमिंग ने। जे ए फ्लेमिंग ने 1904 में पहले तापनयिक वाल्व का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बारूद का आविष्कार किया था, तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी रोजर बेकन ने। बारूद यानी गन पाउडर का आविष्कार रोजर बेकन ने किया था। इसका प्रथम अभिलेखित प्रयोग तेरह सौ छियालीस ईस्वी में अंग्रेजों द्वारा यूनान के युद्ध में किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ओटो हान किस आविष्कार के लिए प्रसिद्ध है? इसका जो आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी एटम बम। एटम बम 1941 के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। लेप्रासी बेलिसस का आविष्कार किया था, इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी हैंसेन ने। लेप्रासी बेल्सन का आविष्कार हैंसेन ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक्सरे की खोज किसने की थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी रोएंटेजन ने ही एक्सरे की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सीमेंट की खोज किसने की थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा थर्ड यानी जोसेफ आस्पदीन ने ही सीमेंट की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर ध्रुव की खोज किसने की थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी रॉबर्ट पियरी ने ही उत्तर ध्रुव की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
बैक्टीरिया की खोज सबसे पहले किसने की थी? तो बैक्टीरिया की खोज सबसे पहले ए वी ल्यूवेनहाक ने की थी। इसका जो राइट आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी एव ल्यूवेनहाक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज किसने की थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सेकेंड यानी नाल और रुस्का ने इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा फर्स्ट यानी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने ही पेनिसिलिन की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चेचक के लिए टीके वैक्सीनेशन का आविष्कार किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा थर्ड यानी एडवर्ड जेन्नर। एडवर्ड जेन्नर ने चेचक के टीके का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जेट इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो जेट इंजन का आविष्कार सर फ्रैंक विल्टल ने किया था। Option number second is a right answer. अगला देखते हैं, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने ही 1876 में टेलीफोन का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया था? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा थर्ड यानी सैमुअल कोहेन ने हाइड्रोजन बम का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिनेमा का आविष्कार किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सेकेंड यानी निकोलस और जीन लूमिये ने ही सिनेमा का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नमी का माप के द्वारा किया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा फोर्थ यानी नमी का माप हाइग्रोमीटर के द्वारा किया जाता है। अगला देखते हैं, कंप्यूटर के आविष्कारक थे। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा थर्ड यानी बैबेज। ब्रिटिश वैज्ञानिक चार्ल्स बैबेज ने 1833 ईस्वी में एनालिटिकल इंजन बनाया। इसी के आधार पर बाद में कंप्यूटर का विकास हुआ। इसी कारण बैबेज को कंप्यूटर का जन्मदाता कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से उन टीम का नेता कौन था जिसमें मोज़ेइक नामक वेब ब्राउज़र का विकास किया था? तो इसका जो आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी मार्क एंडरसन। मार्क एंडरसन ने साथियों के साथ मिलकर वेब ब्राउज़र का विकास किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नाइलॉन के आविष्कार के साथ कौन संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा फोर्थ यानी doctor Wallace H Carothers. Nylon मानव द्वारा संश्लिष्ट किया गया पहला रेशा था। इसका निर्माण अमेरिकी वैज्ञानिक डॉक्टर वैलेस एच कैरोथर्स ने 1937 में किया था। नायलॉन ऐसे छोटे कार्बनिक अणुओं के बहुलकीकरण प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है जो प्राकृतिक रूप से उपलब्ध नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चार्ल्स बेबेज ने निम्नलिखित में से कौन सी मशीन बनाई थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी बैसलेसिक इंजन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंसुलिन का आविष्कार किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी एफ वाटिंग 1932 में ने इंसुलिन का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सौर प्रणाली का आविष्कार किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा थर्ड यानी कापरनिकस ने। कापरनिकस ने ही सौर प्रणाली का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वायुयान का आविष्कार किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी आरविले राइट एवं विलिबर राइट ने मिलकर वायुयान का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रुधिर वर्ग का पता लगाया था। इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी लैंडस्टीनर ने। ऑस्ट्रेलिया के कार्ल लैंडस्टेनर ने मानव रक्त समूहों की खोज की, जिससे कि रक्तदान सुरक्षित हो गया। कार्ल लैंडस्टेनर ने देखा कि रक्त का एकत्रीकरण एक रोग क्षमता संबंधित प्रक्रिया है जो उस समय उत्पन्न होता है जब रक्तदान के प्राप्तकर्ता में दाता रक्त कोशिकाओं के विरुद्ध रोग प्रतिकारक नहीं होते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मौसम विज्ञान किसका विज्ञान है? तो इसका जो आंसर होगा होगा सेकेंड यानी उल्काओं का यानी मेटर्स का। ऋतु विज्ञान या मौसम विज्ञान उल्काओं कई विधाओं को समेटे हुए विज्ञान है जो वायुमंडल का अध्ययन करता है। मौसम विज्ञान में मौसम की प्रक्रिया एवं मौसम का पूर्वानुमान अध्ययन के केंद्र बिंदु होते हैं। मौसम विज्ञान के अध्ययन में पृथ्वी के वायुमंडल के कुछ चरों का प्रक्षेपण बहुत महत्व रखता है। ये चार हैं: ताप, हवा का दाब, जलवाष्प या आर्द्रता आदि। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दूध की शुद्धता किससे मापी जाती है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी लैक्टोमीटर से ही दूध की शुद्धता मापी जाती है। लैक्टोमीटर का प्रयोग दूध की शुद्धता को मापने के लिए किया जाता है। दूध का विशिष्ट गुरुत्व इसकी रचना का निर्माण संकेत नहीं देता, क्योंकि दूध में विभिन्न प्रकार के पदार्थ मिले होते हैं जो या तो पानी से भारी या हल्का होते हैं। यह यंत्र आर्किमिडीज के सिद्धांत पर कार्य करता है, जो यह बताता है कि एक तरल पदार्थ में निलंबित एक ठोस विस्थापित तरल पदार्थ के वजन के बराबर बल द्वारा उत्प्लावित किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेडियोधर्मिता की खोज किसने की थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी हेनरी बेक्वेरल ने। फ्रांसीसी भौतिक वैज्ञानिक एंटोइन हेनरी बेक्वेरल ने अपने साथियों मेरी स्कोलोडोवस्का क्यूरी और पियरे क्यूरी के साथ मिलकर रेडियो एक्टिविटी यानी रेडियो विकिरण की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। औषधियों और उनके कार्य का अध्ययन क्या कहलाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा थर्ड यानी औषध प्रभाव यानी विज्ञान। औषधि शास्त्र यानी फार्माकोलॉजी में औषधियों अर्थात दवाइयों का अध्ययन किया जाता है। इसके तहत जीवित प्राणी के साथ रासायनिक पदार्थों का पारस्परिक क्रिया कराया जाता है, जिसके की औषधि के गुण, क्रिया आदि के बारे में पता लगाया जा सके। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मूलीय दाब किससे मापा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा फोर्थ यानी ऑक्सेनोमीटर। जड़ दाब यानी रूट प्रेशर को जिस यंत्र की सहायता से मापा जाता है उसे बुद्धिमापी कहते हैं। जड़ों की जाइलेम कोशिकाओं में होने वाले विकास तथा पौधों की वृद्धि को मापने के लिए बुद्धिमापी का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वेगमापी यानी टैकोमीटर का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है? तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सेकेंड यानी घूर्णन गति। टेकोमीटर या वेगमापी एक उपकरण है जिसका प्रयोग मोटर या दूसरे मशीनों के शैफ्ट या डिस्क के घूर्णन गति को मापने में किया जाता है। यह युक्ति सामान्यतः प्रति मिनट घूर्णन को दर्शाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। कौन से वैज्ञानिक द्वारा रेडियोधर्मी तत्व रेडियम की खोज की थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी मैरी क्यूरी। रेडियम जिसे रेडियम क्लोराइड के रूप में जाना जाता है की खोज मैरी क्यूरी और पियरे क्यूरी ने अठारह सौ अट्ठानवे की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्रिस्कोग्राफ का आविष्कार किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा थर्ड यानी जेसी बोस ने। क्रिस्कोग्राफ एक ऐसी युक्ति है जिससे पौधों के विकास का मापन किया जाता है। इसका आविष्कार 20वीं शताब्दी के शुरू में सर जगदीश चंद्र बोस ने किया था। जगदीश चंद्र बोस एक भारतीय बहुश्रुत भौतिक विज्ञानी, जीव विज्ञानी, वनस्पति शास्त्री और पुरातत्ववेत्ता थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्राणी विज्ञान की शाखा का नाम जिसमें पशु व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। इसका जो आंसर होगा होगा थर्ड यानी जीव परिस्थितिकी।
जीव परिस्थिति यानी इथियोलॉजी पशु व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन है। यह अध्ययन प्रायः इस बात पर जोर देता है कि पशु व्यवहार का अध्ययन प्राकृतिक वातावरण में किया जाए। इस शब्द को प्रसिद्धि दिलाने का कार्य अमेरिकी माइमरेकोलॉजिस्ट यानी चींटी का अध्ययन विलियम मार्टन व्हीलर ने 1902 ईस्वी में किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। आईवीएफ तकनीक का सबसे पहले इनके द्वारा आविष्कार किया गया। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा फर्स्ट यानी पैट्रिक स्टेप्टो और Robert Edwards. Surgeon Patrick Steptoe ने रॉबर्ट एडवर्ड ने साथ मिलकर पहली बार आईवीएफ यानी पात्र निषेचन तकनीकी में सफलता प्राप्त की। इस तकनीक के द्वारा वर्ष 1978 में लुइस ब्राउन का जन्म हुआ। उन्होंने आईवीएफ का प्रयोग उन दंपतियों पर किया जो गर्भधारण में असमर्थ थे। बाद में उन्होंने दूसरे वैज्ञानिकों एवं चिकित्सकों की भी इसके लिए प्रशिक्षित किया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बिजली के बल्ब का आविष्कार किसने किया था? इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकंड यानी थॉमस एल्वा एडिसन। विद्युत प्रकाश का निर्माण सर्वप्रथम अंग्रेज वैज्ञानिक हम्फ्री डेवी द्वारा 1800 में किया गया था। विद्युत बल्ब के निर्माण का श्रेय थॉमस एडिसन को जाता है। उन्होंने सर्वप्रथम अठारह में वाणिज्यिक ताप दीप्ति प्रकाश का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। संलग्नता की खोज किसने की थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा फोर्थ यानी बैटेसन। ब्रिटिश आनुवंशिकी वैज्ञानिक विलियम बैटेसन ने रेगिनाल्ड पुनेट के साथ मिलकर 1909 में आनुवंशिकी संयोजक की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वायुमंडलीय घटना के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इसका जो आंसर होगा होगा सेकेंड यानी मौसम विज्ञान, मेट्रोलॉजी। मौसम विज्ञान के अंतर्गत वायुमंडल, वायुमंडलीय घटना और वायुमंडलीय प्रभाव का अध्ययन किया जाता है, जिसका प्रत्यक्ष रूप से हमारे मौसम पर प्रभाव पड़ता है। यह वायुमंडलीय विज्ञान की एक उप अनुशासनात्मक शाखा है जिसमें वायुमंडल का संपूर्ण अध्ययन समाहित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रतिरक्षक तकनीकी का विकास किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी लुई पाश्चर ने। लुईस पाश्चर को 19वीं शताब्दी के अंत में अपने अध्ययनों और खोजों के कारण आधुनिक प्रतिरक्षा विज्ञान का जनक माना जाता है। उन्हीं की खोजों के कारण रोगों का जीवाणु सिद्धांत लोकप्रिय हुआ और उससे आशा बंधी कि टीकाकरण द्वारा सभी संक्रमित रोगों का उपचार किया जा सकेगा और बचाव संभव हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
विद्युत धारा का मापन निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग करके किया जाता है? तो इसका जो आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी एम एमीटर। विद्युत धारा को मापने के लिए इस्तेमाल में लाया जाने वाला यंत्र वास्तव में एम्प मीटर का एक छोटा रूप एमीटर होता है। विद्युत धारा एम्पियर में मापा जाता है। वैज्ञानिक प्रयोगशाला में बहुत छोटे विद्युत धाराओं को मापने के लिए बेहद संवेदनशील यंत्र गैल्वेनोमीटर का प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम एंटीबायोटिक की खोज किसने की थी? तो इसका जो आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी ए फ्लेमिंग ने। सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने 1928 में मोल्ड पेनिसिलियम नोटेटम से दुनिया की पहली एंटीबायोटिक बेंजिल पेनिसिलिन की खोज की थी। इस खोज के लिए उन्होंने हावर्ड फ्लोरे और अर्नस्ट वानिस चेन के साथ 1945 में चिकित्सा शास्त्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसकी खोज के कारण वाक्समैन को नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो इसका जो आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी स्ट्रेप्टोमाइसिन। सेलमैन वाक्समैन तपेदिक के खिलाफ पहले प्रभावी एंटीबायोटिक स्ट्रेप्टोमाइसिन की खोज के लिए उन्नीस सौ बावन में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए गए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेडियोधर्मिता की खोज इनके द्वारा हुई। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा फर्स्ट यानी बेक्यूरेल। फ्रांस के भौतिक शास्त्री हेनरी बेक्यूरल ने अठारह सौ छियानवे में रेडियोधर्मिता की खोज की थी। यह खोज तब हुई जब यूरेनियम का एक टुकड़ा संयोगवश मेज की अंधकारपूर्ण दराज में छूट गया और इससे फोटोग्राफिक प्लेटों पर चित्र बन गया। पियरे और मैडम क्यूरी नामक दंपति ने बेक्यूरल की खोज में रुचि दिखाई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रतिवर्ती प्रतिलिपि की खोज किसके द्वारा हुई? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा थर्ड यानी टेमिन तथा बाल्टीमोर। 1970 में अमेरिकी विषाणु वैज्ञानिक हावर्ड मार्टिन टेमिन और डेविड बाल्टीमोर ने जापानी विषाणु वैज्ञानिक संतोषी मिजुतानी के साथ स्वतंत्र रूप से कार्य करते हुए एंजाइम की खोज की जो आरएसवी के आरएनए जीनोम के प्रोवाइडरल डीएनए संश्लेषित कर सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शैवाल विज्ञान किसका अध्ययन है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी शैवाल का। शैवाल विज्ञान यानी फिजिकोलॉजी शैवालों का वैज्ञानिक अध्ययन है। शैवाल विज्ञान जीव विज्ञान की एक शाखा है। इसे प्रायः वनस्पति विज्ञान की एक उपशाखा माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेफ्टी रेजर का आविष्कार किसने किया था? तो इसका जो आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी जिलेट ने। अमेरिकी व्यवसायिक किंग कैम्प जिलेट ने 1901 में सर्वाधिक बिकने वाले सेफ्टी रेजर के प्रारूप का आविष्कार किया था। जिलेट के वास्तविक डिजाइन से पूर्व कई मॉडल अस्तित्व में आए। जिलेट का नया रेजर पतला, कम खर्चीला, सस्ता एवं स्टैम्प्ड स्टील युक्त ब्लेड का बना था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। जीन शब्द को गढ़ने से संबंध व्यक्ति का नाम बताइए। इसका जो आंसर होगा होगा थर्ड यानी जोहान सेन। यद्यपि ग्रेगर मेंडेल अठारह सौ बाईस से अठारह सौ चौरासी ने सर्वप्रथम पृथक दाय योग इकाइयों के अस्तित्व का सुझाव दिया था, लेकिन उन्होंने जीन शब्द का प्रयोग नहीं किया था। मूलतः शारीरिक और आनुवंशिकी इकाई के प्रकार्यों का वर्णन करने के लिए डेनमार्क के वनस्पति वैज्ञानिक विलहेल्म जॉनसन ने 1909 में जीन शब्द का प्रयोग किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दाब के मापन के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? इसका जो आंसर होगा होगा सेकेंड यानी एनरायड बैरोमीटर। निर्धन वायुदाबी दबाव मापने का एक उपकरण है, इसमें द्रव नहीं होता। फ्रांसीसी वैज्ञानिक लूसियन वीडी ने 1844 में इस उपकरण का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विद्युत और चुंबकत्व के बीच लिंक की खोज किसने की थी? इसका जो आंसर होगा होगा सेकेंड यानी मैक्सवेल ने की थी। डेनमार्क के प्रसिद्ध रसायनविद और भौतिक शास्त्री हैंस क्रिश्चियन आरएस ने 1819 में विद्युत और चुंबकत्व के संबंध की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एरेनियोलॉजी किसका अध्ययन है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा फोर्थ यानी मकड़ियों का अध्ययन है। एरेनियोलॉजी प्राणी विज्ञान की एक शाखा है जो मकड़ियों के अध्ययन से संबंधित है। यह मकड़ी विज्ञान अरैक्नोलॉजी की एक शाखा है जो मकड़ियों और उससे संबंधित जीवों जैसे बिच्छू, कूट, बिच्छू और हार्वेस्टमैन के वैज्ञानिक अध्ययन से संबंधित है। इसे सामूहिक रूप से मकड़ी वंशी अध्ययन कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्षेत्रमापी का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है? तो इसका जो आंसर होगा होगा फोर्थ यानी क्षेत्रफल। क्षेत्रमापी यानी प्लेनीमीटर को प्लेटोमीटर के रूप में भी जाना जाता है। दो विमानों वाली आकृति का क्षेत्रफल मापने के लिए इस मापक उपकरण का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। गैस इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो इसका जो आंसर होगा होगा थर्ड यानी डैमलर। गॉटलिएब डैमलर ने 1885 में आधुनिक गैसोलीन इंजन के प्रोटोटाइप का आविष्कार किया था। वर्टिकल सिलेंडर की सहायता से इस गैस इंजन का निर्माण किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
वृक्ष संवर्धक किसका अध्ययन है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा फर्स्ट यानी वृक्ष एवं वनस्पति की खेती का। वृक्ष संवर्धन विशिष्ट पेड़ों, झाड़ियों, बेलों, सब्जियों और अन्य बारह मासी काष्ठीय पौधों का प्रवर्धन, प्रबंधन और अध्ययन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वेंटूरीमीटर का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है? तो इसका जो आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी तरल के प्रवाह की दर। किसी पाइप में द्रव की प्रवाह गति मापने के लिए वेंचुरी मीटर का प्रयोग किया जाता है। यह तत्वतः एक छोटा पाइप है जो मध्य में अनुप्रस्थ काट का निर्माण करने वाले छोटे हिस्से के साथ दो शंक्वाकार भागों से मिलकर बना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मोबाइल फ़ोन का आविष्कार किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा फोर्थ यानी मार्टिन कूपर ने। अमेरिकी इंजीनियर मार्टिन कूपर ने 1973 में मोटोरोला में प्रथम हैंडहेल्ड मोबाइल फ़ोन की कल्पना की थी। उन्होंने इस फ़ोन का विकास करने वाली टीम का नेतृत्व किया और इसे उन्नीस सौ तिरासी में बाजार में लाया गया। उन्हें इतिहास में सेल फोन का जनक और आम जनता को बातचीत के लिए हाथ में रखने वाले सेलुलर फ़ोन का निर्माण करने वाले प्रथम व्यक्ति के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सिस्मोग्राफी किसका अध्ययन है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी नदियाँ। भूकंप के झटकों और कंपनों को रिकॉर्ड करने के लिए वैज्ञानिक रूप से भूकंप मापी का प्रयोग किया जाता है। इन रिकॉर्डों का अध्ययन भूकंप विज्ञान कहलाता है। भूकंप के दौरान भूमि के कंपन की अवधि, दिशा और तीव्रता रिकॉर्ड करने और भूकंप के केंद्र का पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाने वाला उपकरण सिस्मोग्राफ कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। लाइसीमीटर निम्नलिखित में से किसका अनुमान लगाने में सहायक होता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा फर्स्ट यानी वाष्पन वाष्पोत्सर्जन। लाइसीमीटर का प्रयोग वाष्पित वाष्पोत्सर्जन की वास्तविक मात्रा मापने के लिए किया जाता है, जिसे पौधों द्वारा उत्सर्जित किया जाता है। अवक्षेपण जिसे एक क्षेत्र प्राप्त करता है और जिसकी कुछ मात्रा मृदा द्वारा नष्ट कर दी जाती है, की मात्रा को दर्ज करके वाष्पित वाष्पोत्सर्जन द्वारा की नष्ट की गई जल की मात्रा ज्ञात की जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अवरक्त विकिरणों का पता किससे लगाया जाता है? तो इसका जो आंसर होगा होगा थर्ड यानी फोटोमीटर से। प्रकाश मापी यानी फोटोमीटर एक उपकरण है जिसका प्रयोग पराबैंगनी दृश्य या अवरक्त विकिरण के साथ अवशोषण, उत्सर्जन या प्रतिदीप्ति मापने के लिए किया जाता है। इस उपकरण में अनुदैर्ध्य चयन के लिए फिल्टर और विकिरण मापने के लिए प्रकाश वैद्युत यंत्र का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्रायोजेनिक्स किसका अध्ययन है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा फोर्थ यानी न्यून तापमान का। भौतिक विज्ञान में क्रायोजेनिक्स निम्न तापमान एवं पर पदार्थों के व्यवहार और उत्पादन का अध्ययन करने वाला विज्ञान है। यह परिभाषित नहीं किया गया है कि कितने तापमान पर प्रतिशत समाप्त हो जाता है और क्रायोजेनिक्स आरंभ होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एंटोमोलॉजी एक विज्ञान है जिसमें निम्नलिखित में से किसका अध्ययन किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा थर्ड यानी कीटों का। एंटोमोलॉजी जीव विज्ञान की एक शाखा है जो कीट पतंगों का वैज्ञानिक अध्ययन करती है। जीव विज्ञान की श्रेणी के अंतर्गत आने वाले अन्य अनेक क्षेत्रों के समान एंटोमोलॉजी टैक्सोन श्रेणी पर आधारित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किसने किया? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी Tim Berners Lee. World wide web यानी डब्ल्यू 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 का आविष्कार इंग्लिश वैज्ञानिक टिम बर्नर्स ली द्वारा उन्नीस सौ नवासी में किया गया था। यह एक इंफॉर्मेशन स्पेस है जहां डॉक्यूमेंट्स और अन्य वेब रिसोर्सेज को यूआरएल द्वारा आइडेंटिफाइड किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा फोर्थ यानी दिए गए विकल्पों में से कोई भी सही नहीं, यानी तीनों विकल्प गलत हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस वैज्ञानिक ने मेसोट्रॉन का मेसन दिया? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा थर्ड यानी डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा। जब कार्ल डेविड एंडरसन ने इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के मध्य द्रव्यमान के साथ एक नए कण की खोज की तो उन्होंने 1933 में फिजिकल रिव्यू में प्रकाशित एक लेख में इसका नाम मेटोसन रखा। हालांकि प्रोफेसर आर ए मिलिकन ने सुझाव पर उन्होंने इसका नाम बदलकर मेसोट्रॉन कर दिया। यद्यपि वह इस नाम से सहमत नहीं थे। जब होमी जहांगीर भाभा ने फरवरी उन्नीस सौ उनतालीस में नेचर जर्नल को एक संक्षिप्त पत्र भेजा जिसमें उन्होंने इसका नाम मेसान करने का सुझाव दिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एनीमोमीटर किसका माप करता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी वायु की गति का। एनीमोमीटर एक डिवाइस है जिसका प्रयोग वायु की गति मापने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा मिट्टी का अध्ययन है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी पेडोलॉजी। पेडोलॉजी जीव विज्ञान की वह शाखा है जो अपने प्राकृतिक पर्यावरण में मृदा का अध्ययन करता है। यह मृदा विज्ञान की दो मुख्य शाखाओं में से एक है। दूसरी शाखा का नाम है इंडेफैलॉजी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ममिकोलॉजी क्या है? इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी चींटियों का अध्ययन। चींटी विज्ञान यानी मिर्मिकोलॉजी कीट विज्ञान इंटोमोलॉजी की एक शाखा है जो चींटियों के वैज्ञानिक अध्ययन पर बल देता है। मिर्मिकोलॉजी शब्द का विकास विलियम मार्टन व्हीलर के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भूकंप के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा फोर्थ यानी साइमोलॉजी। साइम सिस्मोलॉजी। साइस्मोलॉजी विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत पृथ्वी के चारों ओर उठने वाले भूकंपीय तरंगों और भूकंपों का अध्ययन किया जाता है। इस शाखा के अंतर्गत भूकंप का पर्यावरण पर पड़ने वाले प्रभाव जैसे सुनामी के साथ विविध भूकंपीय स्रोतों जैसे ज्वालामुखी, विवर्तनिक, वायुमंडलीय और कृत्रिम क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। अगला देखते हैं, दूर से चमकते पिंड के तापमान को किस यंत्र से निर्धारित करते हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा थर्ड यानी पायरोमीटर। उत्तापमापी यानी पायरोमीटर दूर संवेदी थर्मामीटर का एक प्रकार है जिसका प्रयोग सतह के तापमान को मापने के लिए किया जाता है। यह एक उपकरण है जो एक निश्चित दूरी से तापीय विकिरण के वर्णक्रम से उत्सर्जित प्रदीप्त सतह के तापमान का निर्धारण करता है। यह प्रक्रिया उत्तापमापी के रूप में जानी जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यूडियोमीटर किसका मापन करता है? तो इसका राइट आंसर होगा थर्ड यानी गैस का आयतन। गैस मापी यानी यूडियोमीटर प्रयोगशाला में प्रयुक्त होने वाला एक ऐसा उपकरण है जो भौतिक या रासायनिक परिवर्तन के बाद गैस मिश्रण के आयतन में हुए परिवर्तन को मापता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बैक्टीरिया की वृद्धि के द्वारा मापी जाती है। तो इसका जो आंसर होगा होगा सेकेंड यानी स्पेक्ट्रोफोटोमीटर। माइक्रोबियल वृद्धि की गणना करने की कई विधियां हैं। ये विधियां कोशिकाओं के विभिन्न पैरामीटरों जैसे शुष्क भार और नम भार मापन, ऑब्जर्वेंस, कोशिका प्लेट घनत्व, अविलता, एटीपी मापन, परिवर्तनशील गणना, एपीपेज एक्टिविटी और कोल्टर काउंट के प्रयोग पर आधारित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जीव विज्ञान की वह शाखा जो विलुप्त सूक्ष्म जीवों का अध्ययन करती है कहलाती है। तो इसका जो आंसर होगा होगा फोर्थ यानी जीवाश्म विज्ञान। जीवाश्म विज्ञान जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जीवाश्मों और विलुप्त सूक्ष्म जीवों का अध्ययन किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ब्यूफर्ट स्केल यानी पैमाना से क्या मापा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा थर्ड यानी हवा की गति। ब्यूफोर्ट स्केल प्रक्षेपित समुद्री अवस्थाओं पर आधारित वायु के वेग का वर्णन करने के लिए प्रयुक्त होने वाला एक आनुभविक माप है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वायु दाब को मापने के यंत्र को कहते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सेकेंड यानी वायु दाब को मापने के यंत्र को बैरोमीटर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वायुमंडल में आर्द्रता मापने के लिए प्रयुक्त यंत्र को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा फोर्थ यानी हाइग्रोमीटर। आर्द्रता मापी को साइक्रोमीटर के रूप में भी जाना जाता है। इसका प्रयोग वायु में आर्द्रता की मात्रा मापने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एनीमोमीटर से दिए गए विकल्पों में से क्या मापा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा थर्ड यानी हवा की गति। एनीमोमीटर एक उपकरण है जिसका प्रयोग वायु की गति मापने के लिए किया जाता है। एनीमोमीटर मौसम विज्ञानियों के लिए एक महत्वपूर्ण उपकरण है जो मौसम प्रतिमानों का अध्ययन करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। कृषि शास्त्र में किसको उन्नत किया जाता है? तो इसका जो आंसर होगा होगा सेकेंड यानी फसल वाले पौधों को। कृषि विज्ञान फल, ईंधन, रेशा इत्यादि के लिए पौधों की वृद्धि से संबंधित विज्ञान और तकनीक है। विशिष्ट रूप में यह मृदा में वृद्धि करने वाली फसलों के अध्ययन से संबंधित कृषि विज्ञान की एक शाखा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत आता है? तो इसका जो आंसर होगा होगा थर्ड यानी म्यूजियोलॉजी। म्यूजियोलॉजी म्यूजियम और म्यूजियम क्यूरेशन का अध्ययन है। म्यूजियम की रूपरेखा के प्रारंभिक स्रोतों के रूप में महत्वपूर्ण वस्तुओं के अंतर्गत आने के कारण यह अप्रत्यक्ष रूप से ऐतिहासिक वस्तुओं के संरक्षण से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सूर्य की फोटोग्राफी के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो इसका जो आंसर होगा वो होगा फोर्थ यानी स्पेक्ट्रोहेलियोग्राफ। स्पेक्ट्रोहेलियोग्राफ खगोल विज्ञान में प्रयुक्त होने वाला एक उपकरण है जो प्रकाश की एकल तरंग दैर्ध्य पर सूर्य की सूर्य की एकवर्णी प्रतिबिंब का फोटोग्राफिक इमेज लिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
सेक्सटेंट उपकरण का प्रयोग किसमें होता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी नौ चालन में, नेविगेशन में। सेक्सटेंट एक द्विक यानी डबल परावर्तक नौ संचालन यंत्र है, जिसका उपयोग खगोलीय मार्ग निर्देशन के उद्देश्य से एक खगोलीय वस्तु और क्षैतिज वस्तु के मध्य बनने वाले कोण का निर्धारण करने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मृदा से संबंधित विज्ञान क्या कहलाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा फर्स्ट यानी मृदा विज्ञान। मृदा विज्ञान प्राकृतिक वातावरण में मृदा के अध्ययन से संबंधित है। यह मृदा के सभी पहलुओं से संबंधित है, जिसमें मृदा के भौतिक और रासायनिक गुणधर्म, मृदा उत्पादन और मृदा की विशेषता के संबंध में सूक्ष्म जीवों की भूमिका, मृदा इकाइयों का वर्णन और मानचित्र, मृदा की उत्पत्ति और मृदा के निर्माण की प्रक्रिया शामिल है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पर्वतों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा थर्ड यानी ओरोलॉजी। ओरोलॉजी पर्वतों के अध्ययन से संबंधित भौतिक भूगोल की एक शाखा है। यह अनुसंधान का एक क्षेत्र है जो क्षेत्रीय रूप से पर्वतीय भूदृश्यों द्वारा पृथ्वी की सतह पर आच्छादित एवं संकेंद्रित है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी लैक्टोमीटर तरल का विशिष्ट घनत्व। लैक्टोमीटर यानी दुग्ध मापी एक उपकरण है जिसका प्रयोग दूध की प्रचुरता और विशिष्ट गुरुत्व को मापने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी की परत के भीतर की हलचल का अध्ययन किसके द्वारा किया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा सेकेंड यानी भूकंप विज्ञान यानी सिस्मोलॉजी के द्वारा। वैज्ञानिक भूकंप विज्ञान की सहायता से पृथ्वी की आंतरिक संरचना को समझने में समर्थ हैं। भूकंप विज्ञान के अंतर्गत पृथ्वी के द्वारा गति करने वाली भूकंपीय तरंगों का अध्ययन किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आसपास के वातावरण में पशुओं और पौधों के संबंध के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा फर्स्ट यानी पारिस्थितिकी विज्ञान इकोलॉजी। पारिस्थितिकी विज्ञान को सूक्ष्म जीवों की प्रचुरता, वितरण और अपने पर्यावरण के प्रति उनके संबंधों को नियंत्रित करने वाली प्रक्रियाओं और प्रतिमानों के अध्ययन के रूप में परिभाषित किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्फिग्मोमैनोमीटर दिए गए विकल्पों में से किसमें रक्तदाब को मापता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी धमनियों को।
सुव्यवस्थित धमनी रक्तदाब को मापने के लिए प्रयुक्त होने वाला उपकरण स्फिग्मोमो यानी रक्तदाब मापी कहलाता है। यह उपकरण संपीड़ित बल्ब की नली द्वारा जुड़े फूलने वाले रबड़ कफ और कांच की नली का बना होता है। कांच की नली में मरकरी कॉलम अंतर्विष्ट होता है। कफ में हवा भरने के लिए बल्ब का प्रयोग किया जाता है और मरकरी कॉलम के ऊपर उठ पाने की स्थिति उत्पादित दाब का संकेत करती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हेलीकॉप्टर का आविष्कार किसने किया? तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा सेकेंड यानी सीकोस सिकोस्की ने। हेलीकॉप्टर का निर्माण करने का प्रयास करने का श्रेय लियोनार्डो डी विंसी को दिया जाता है, लेकिन पहले कार्यशील प्रोटोटाइप हेलीकॉप्टर बी एस तीन सौ का आविष्कार आइगार सिकोरस्की द्वारा उन्नीस सौ उनतालीस में किया गया था। बाद में उन्होंने 1942 में आर फोर का मॉडल तैयार किया था, जो व्यापक पैमाने पर उत्पादित होने वाला विश्व का पहला हेलीकॉप्टर था। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करके जाइएगा और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।